हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. दोस्तों आज जो हम नोटिफिकेशन लेके आए हैं ये SubInspector के लिए है नोटिफिकेशन, और ये नोटिफिकेशन रिलीज किया है Punjab police service recruitment board ने, राइट। और इसमें जो है दोस्तों अच्छी खासी वैकेंसी आप देख सकते हैं, 560 वैकेंसी है टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल दोनों के लिए, राइट। एक जो है इसमें चार सेक्शन में बांटा गया है SI के रिक्रूटमेंट को, राइट। और ये चार सेक्शन है कि इसमें तीन सेक्शन में नॉन टेक्निकल वाले और टेक्निकल वाले अप्लाई कर सकते हैं, और एक सेक्शन जो है जिसमें सिर्फ टेक्निकल वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। तो कितनी वैकेंसी नॉन टेक्निकल और कितनी वैकेंसी जो है टेक्निकल वालों के लिए वो हम डिस्कस करेंगे। पूरा नोटिफिकेशन दोस्तों इसमें कवर करने वाले हैं हम, अलॉन्ग विथ इसमें जो है एग्जामिनेशन पैटर्न डिस्कस करेंगे, Syllabus डिस्कस करेंगे एंड Physical, राइट। जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो थ्री स्टेज में होगा, राइट। फर्स्ट स्टेज जो है आपका रिटन एग्जामिनेशन होगा। रिटन एग्जामिनेशन जो है SI का टू पार्ट में होगा, pre paper and post paper, right. Two paper होंगे एंड then फिर जाके फिर आपका Physical स्टैंडर्ड टेस्ट होगा एंड Physical उसके बाद स्क्रीनिंग टेस्ट होगा एंड then फिर जाके आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा, राइट। सैलरी स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं thirty five thousand four hundred salary structure है। तो चलिए डिस्कस करते हैं इस नोटिफिकेशन को। और वीडियो के लास्ट में दोस्तों तीन और डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के जो है नोटिफिकेशन आपको इसी स्क्रीन पे मिलेगा, जहां कि आप अप्लाई कर सकते हैं इस नोटिफिकेशन के अलावा, इस ऑर्गेनाइजेशन के अलावा, राइट। और अगर आप E education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको एवरीडे मिलता रहे, राइट दोस्तों। और अभी जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा, Instagram पे आप अगर जुड़ना चाहते हैं या Telegram पे, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं, राइट। चलिए देखते हैं इसमें पंजाब पुलिस रिक्रूटमेंट बोर्ड, यहाँ पे वैकेंसी निकली हुई है 560 vacancy for the sub inspector, right. Sub inspector in four category में दिया गया है। 6 जुलाई से फॉर्म फिलिंग होना स्टार्ट हो चुका है, 27 जुलाई तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, राइट। कोई भी डाउट है तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल दिया गया है, वैसे कोई आपको डाउट नहीं होगा, अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो सारा कुछ क्लियर होते जाएगा आपको, राइट दोस्तों। तो आप यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं, इसमें यहाँ पे देखिए आपका जो है थ्री स्टेज में फर्स्ट जो है सीबीटी होगा, सेकंड होगा Physical मेजरमेंट टेस्ट, थर्ड होगा आपका Physical स्क्रीनिंग टेस्ट। इन तीनों के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए जो मैंने आपको बताया था चार सेक्शन में वैकेंसी निकली हुई है SI की। तो फर्स्ट वैकेंसी जो है डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर के रूप में है, जिसमें कि 87 वैकेंसी है SubInspector की। यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है मैन एंड वीमेन दोनों के लिए है, राइट। यहाँ पे वीमेन मैन में जो है मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। वीमेन का तो रिजर्व है ही, सिर्फ फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं general and open unreserved category के लिए मेल में 35 एंड वीमेन के लिए 11। इसी तरह यहाँ पे जितना भी रिजर्वेशन का आप देख सकते हैं 87 वैकेंसी का ब्रेकअप दिया गया है, राइट दोस्तों। तो ये है आपका डिस्ट्रिक्ट पुलिस ग्रेड के लिए 87 वैकेंसी फॉर SI, राइट। अब यहाँ पे देखेंगे हम आ, जो है आर्म पुलिस फोर्स का, जिसमें कि 97 वैकेंसी है SubInspector का, राइट। और इसमें जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं जनरल ओपन अनरिजर्व, इसमें 41 नॉर्मल है और 11 वैकेंसी जो है इसमें रिजर्व है फीमेल के लिए। उसी तरह यहाँ पे दिया गया है पूरा का पूरा रिजर्वेशन का आप देख सकते हैं कॉलम बाइफर्केशन किया गया है 97 वैकेंसी का, जो कि आर्म पुलिस फोर्स के लिए, राइट। अब तीसरा जो है इंटेलिजेंस ग्रेड के लिए, इसमें है 87 वैकेंसी इंटेलिजेंस ऑफिसर के तौर पे। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है जनरल के लिए 35 और वीमेन के लिए रिजर्व है 11। तो राइट, यहाँ पे 87 वैकेंसी का ब्रेकअप किया गया है। उसके बाद जो है इन्वेस्टिगेशन ग्रेड में इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स के रूप में 289 वैकेंसी है, सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसमें है, राइट। और इसमें आप देख सकते हैं जनरल के लिए 122 और यहाँ पे वीमेन के लिए 35 रिजर्व है। 289 वैकेंसी का यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है, राइट। आप यहाँ पे देख सकते हैं general, SC, ST, OBC, economic section, ex serviceman, right, इस सब का यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, राइट। अब नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों इसमें पे स्केल। पे स्केल में क्या है, 35,400 जो है आपका बेसिक सैलरी है एंड इसका 39%, 38% और अगर ऐड करेंगे तो आपका अराउंड 42 के आसपास जो है आपका इन हैंड स्टार्टिंग सैलरी होगा। एंड मैक्सिमम सैलरी जो है दोस्तों 1,12,000 समथिंग तक SI प्रोफाइल के लिए आ, किया गया है। जब आपका at the end time of retirement का होगा तो उस टाइम आपकी उतनी सैलरी होगी। अगर सेम प्रोफाइल पे रहे तो, अगर आपका प्रमोशन होता है देन आपकी सैलरी तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। कोई भी इंडियन कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकता है, राइट। एज जो है, एज कैलकुलेट करने का जो डेट फिक्स किया गया है 1 जनवरी 2021, राइट। 18 से 28 एज रखा गया है। 5 ईयर एज रिलैक्सेशन मिलेगा ऐसे कैंडिडेट को जो कि एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं और पंजाब से बिलोंग करते हैं। जो पंजाब से बिलोंग नहीं करते हैं उनके लिए जो है रिजर्वेशन काउंट नहीं होगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए Education क्वालिफिकेशन, जो चार क्राइटेरिया है, चार सेक्शन बनाए गए हैं SubInspector डिस्ट्रिक्ट के लिए, आर्म के लिए, इन्वेस्टिगेशन एंड इंटेलिजेंस, ये चार सेक्शन डिवाइड किया गया है। तो फर्स्ट सेक्शन जो है डिस्ट्रिक्ट पुलिस के लिए जो SubInspector है कोई भी ग्रेजुएट फॉर्म फिल कर सकता है। सेम आर्म पुलिस के लिए कोई भी ग्रेजुएट फॉर्म फिल कर सकता है। सेम जो है इन्वेस्टिगेशन ग्रेड के लिए जो है अप्लाई कर सकता है कोई भी ग्रेजुएट। उसके बाद इसमें जो है इंटेलिजेंस ऑफिसर, इसमें भी ग्रेजुएट अप्लाई करेंगे, बट इसमें जो है ओ ग्रेड का मे बी अगर आता है ऐसे कैंडिडेट, ऐसे एप्लीकेंट, तो डेफिनेटली ओ लेवल का सर्टिफिकेट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इसमें देखिए क्या क्या दिया गया है, computer science, computer application, information technology या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये बीटेक का यहाँ पे मांगा गया है। सॉफ्टवेयर, बीसीए, ऐसे कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे, राइट, इन्वेस्टिगेशन इंटेलिजेंस ऑफिसर के रूप में, राइट। अब यहाँ पे देखिए मैंडेटरी जो है क्वालिफिकेशन क्या है, टेंथ में अगर आपने पंजाबी पास किया हुआ है, एक सब्जेक्ट पंजाबी अगर आपका है टेंथ में, तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे देखिए physical standard and physical screening test, physical standard first जहाँ होगा, मेल के लिए जो है फाइव सेवन रखा गया है, डिस्ट्रिक्ट पुलिस के लिए फाइव फीट सेवन इंच और फीमेल के लिए फाइव टू, आर्म पुलिस के लिए फाइव सेवन एंड फीमेल के लिए five two, investigation and intelligence के लिए मेल में फाइव फाइव एंड फीमेल के लिए फाइव वन रखा गया है। तो ये Physical स्टैंडर्ड हो गया क्वालिफाइंग। एंड सिलेक्शन प्रोसेस में जो है आपका document verification after written examination, first two stage का रिटन एग्जामिनेशन होगा, एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन होंगे और इसमें जो है दो ही ऑप्शन होगा दोस्तों, तो बी केयरफुल, इसमें चार ऑप्शन वाले एमसीक्यूज नहीं होंगे, टू ऑप्शन वाले एमसीक्यूज होंगे, टू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे आपके पास। एंड then फिर रिटर्न होने के बाद आपका डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी होगा, Physical मेजरमेंट टेस्ट होगा and then physical screening test होगा एंड then फिर जाके आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा। That is the thing. अब यहाँ पे देखिए दो लैंग्वेज में पेपर होगा, एक Punjabi and English, right, Hindi में नहीं होगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, जो फर्स्ट रिटर्न होगा उसका Syllabus दिया गया है, दो घंटे का पेपर होगा, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, एवरी क्वेश्चन जो है चार मार्क्स का होगा, राइट। यहाँ पे जनरल अवेयरनेस पचास नंबर का दिया गया है, जिसमें कि आपका local governance, right, judicial history, culture, Punjabi culture, science, technology, Indian economy, geography, civics, इस सब से रिलेटेड पूछा जाएगा, जैसा कि आप Syllabus देख सकते हैं। उसी तरह सेकंड जो है थर्टी नंबर का आपका quantitative aptitude and numerical skill पूछा जाएगा, जिसमें कि आपका यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि आप decimal specification, loss, profit and all this thing, ये तीस नंबर का पूछा जाएगा। एंड जो है ट्वेंटी नंबर का पंजाबी पूछा जाएगा। तो ये आपका हंड्रेड नंबर का पेपर फर्स्ट हो गया, जो दो घंटे का होगा, हंड्रेड मार्क्स का होगा, चार सौ एवरी क्वेश्चन जो है चार नंबर का होगा। तो राइट, ये हो गया आपका pre paper, first paper. Second paper जो है इसमें भी सौ नंबर का होगा, दो घंटे का पेपर होगा और चार सौ नंबर का होगा, राइट। एवरी क्वेश्चन इसमें भी चार नंबर के होंगे। तो इसमें जो है logical and analytical reasoning and data interpretation जो है पचास नंबर का रहेगा। Digital, digital literacy and computer awareness तीस नंबर का रहेगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं Syllabus का। उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज 20 नंबर का रहेगा। तो ये सेकेंड पेपर हो गया आपका। तो इसमें जो है आपका तीन सेक्शन बनाया गया है, राइट। तो इन तीनों में जो है आपको सेक्शन वाइज दिया रहेगा और तीनों में नहीं, ओवरऑल आपको नंबर लाने होंगे। और इसमें निगेटिव मार्किंग 25, अगर एक गलत होता है तो 25% आपका एक नंबर कट जाएगा, because एक क्वेश्चन जो है चार नंबर का होगा, राइट। अब देखते हैं दोस्तों इसमें Physical स्टैंडर्ड। Physical स्टैंडर्ड जब Physical स्टैंडर्ड में जो हाइट है वो सब तो उसमें कोई डाउट ही नहीं है, राइट, Physical स्टैंडर्ड में। उसके बाद Physical स्क्रीनिंग जो मेल के लिए है 1600 मीटर आपको कवर करना पड़ेगा सात मिनट में, एक ही चांस मिलेगा। लॉन्ग जंप जो है आपको 3.6 मीटर थ्री चांस में आपको ये अचीव करना है एंड हाई जंप जो है 1.1 मीटर थ्री चांस में आपको अचीव करना है। जो एक्स सर्विसमैन है और पैंतीस के एज के हैं, पैंतीस या पैंतीस से कम एज के हैं, तो 1400 मीटर आपको कवर करना है नाइन मिनट में और टेन सिटअप्स करना है विथ विद इन टू मिनट में। अगर पैंतीस एज से ऊपर के हैं जो एक्स सर्विसमैन, उनको 1400 मीटर जो है वॉक करना है 12 मिनट में एंड 10 सिटअप जो है विद इन थ्री मिनट में कवर करना है। फीमेल कैंडिडेट के लिए 800 मीटर जो आपको कंप्लीट करना है रनिंग 5 मिनट में and long jump 3 metre जो है आपका कवर करना है थ्री चांस में और हाई जंप जो है 0.9 मीटर जो है थ्री चांस में आपको अचीव करना है। थ्री में से एक में भी आपका अगर हो जाता है then आप जो है क्वालिफाई हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन ग्रेड के लिए जो है इन्वेस्टिगेशन एंड इंटेलिजेंस ऑफिसर्स के लिए अलग है स्क्रीनिंग। इसमें 35 से जो एबव के हैं उनके लिए जो है एट मीटर जो है रन कंप्लीट करना है चार मिनट में and long jump 2.7 metre जो है थ्री चांस में से एक चांस में आपका होना चाहिए। High jump 0.9 metre three chance में। एक्स सर्विसमैन जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए जो है 35 से एबव के 800 मीटर कवर करना है सिक्स मिनट में और फीमेल कैंडिडेट के लिए जो है इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के लिए ये है दोस्तों। और यहाँ 400 मीटर 400 मीटर जो है आपको टू मिनट में कवर करना है एंड 1.8 मीटर जो है आपको एटलीस्ट थ्री चांस में एक बार में आपको करना ही पड़ेगा and high jump 0.75 metre three chance में आपको कवर करना पड़ेगा। तो ये Physical स्क्रीनिंग टेस्ट होगा। अगर ये क्वालिफाइंग नेचर है, अगर आप क्वालिफाई नहीं करते तो यही आप बाहर हो जाएंगे, राइट। एंड then फिर जाके आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा एंड आपका जो भी रिजल्ट होगा ये आप देख सकते हैं Punjab police dot gov dot in पे आप देख सकते हैं। मेडिकल भी होगा आपका, normal medical is not a like defence kind of thing, right. अब यहाँ पे देखिए जनरल के लिए एप्लीकेशन फ़ी फिफ्टीन हंड्रेड है और एक्स सर्विस मैन जो कि पंजाब से बिलोंग करते हैं।
Seven hundred rupees. S C S T जो पंजाब से बिलोंग करते हैं nine hundred rupees and economic weaker section जो ये सभी के लिए है नाइन हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे and you have to pay like online mode, right. अब यहाँ देखिए ये है लिंक, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट होता है तो you can comment me, will response as soon as possible. अभी जो स्क्रीन पे तीन नोटिफिकेशन दोस्तों दिख रहा है इसको देखें, ये तीन डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के नोटिफिकेशंस हैं और इसमें आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कीजिए ताकि आपको एक से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन में चांस मिले, ताकि एटलीस्ट आपका एक में सिलेक्शन हो जाए, राइट दोस्तों। तो all the best for your selection process. Video पसंद आए तो लाइक करें ताकि मोटिवेशन मिले, मैं भी आपको जो है ऑन डेली बेसिस पे आपको नोटिफिकेशन प्रोवाइड कराता रहूं। और वीडियो को शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video. All the best for your selection process. Thank you.